नमस्कार दोस्तों, HELLO CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज अपना नया सेशन स्टार्ट करते हैं। तो आज का दोस्तों अपना फर्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाशानुवर्ती संचलन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों अपना, प्रकाशानुवर्ती संचलन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो ये दोस्तों ऑक्सीजन हार्मोन के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों अपना कि कार्बन मोनोऑक्साइड की विषाक्तता का इलाज किया जा सकता है। दोस्तों क्वेश्चन है अपना, कार्बन मोनोऑक्साइड की विषाक्तता का इलाज किया जा सकता है। तो दोस्तों ये प्रभावित व्यक्ति को स्वच्छ ऑक्सीजन से उद्भासित करके, मतलब क्या है कि जो ये प्रभावित जो व्यक्ति होती है उसको अपन क्या करते हैं, स्वच्छ ऑक्सीजन देके उसको मतलब ये इसका इलाज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना कि प्रदूषित वातावरण से छोड़े गए विविक्त पदार्थ को प्राय किस प्रक्रिया के दौरान फिल्टर किया जाता है? तो दोस्तों वो छींकने के मतलब की प्रक्रिया के दौरान फिल्टर किया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना, जो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण तथा श्वसन का सामान्य उत्पाद। दोस्तों प्रकाश संश्लेषण का, प्रकाश संश्लेषण होता है ना दोस्तों, उसमें तो उत्पाद होता है दोस्तों अपना ऑक्सीजन। और दोस्तों अगर बात करें अपन श्वसन, तो श्वसन में अपना उत्पाद होता है सी ओ टू होता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण में उत्पाद होता है ऑक्सीजन और इसमें श्वसन में उत्पाद होता है अपना क्या, सी ओ टू श्वसन में। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं दोस्तों कि मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन सी होती है? दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन कि मानव जो शरीर होता है अपना, इसमें सबसे बड़ी धमनी कौन सी होती है? दोस्तों धमनी वो होती है जिसमें शुद्ध रक्त बहता है, या फिर इसको ऐसे बोलें अपन कि जिसमें ऑक्सीजनेटेड रक्त बहता है या प्रवाहित होता है उसको अपन धमनी बोलते हैं। और इसमें इन धमनियों में सबसे बड़ी धमनी कौन सी होती है दोस्तों? वो होती है महाधमनी होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि स्तनपायी भ्रूण को उत्सर्जनीय उत्पाद किसके द्वारा बाहर फेंके जाते हैं? दोस्तों ये है इसका सही आंसर अपना अपरा या इसको प्लेसेंटा। दोस्तों ज़्यादातर इसको प्लेसेंटा ही देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है दोस्तों? प्लेसेंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों अपना कि किन मूल इकाइयों से मानव के अतिरिक्त भाग या हिस्से तैयार किए जा सकते हैं? क्वेश्चन है दोस्तों अपना कि किन मूल इकाइयों से मानव के अतिरिक्त भाग या हिस्से तैयार किए जा सकते हैं? तो वो है दोस्तों कौन सी? स्टेम कोशिकाएं हैं। कौन सी दोस्तों? स्टेम कोशिकाएं हैं।
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट बढ़ते हैं अपन कि किस बाहरी धातु की विषाक्तता या यकृत सिरोसिस पैदा करती है। तो दोस्तों यहाँ पे अपन बात करें कॉपर इसका सही आंसर होगा। अगर दोस्तों बोलें कि ये सिरोसिस बीमारी होती है, ये कैसे होती है, यकृत की होती है, ये होती है दोस्तों जैसे अगर कोई इंसान शराब का ज़्यादा सेवन करता है तो उसके अंदर सिरोसिस बीमारी हो जाती है और दोस्तों ये मतलब इसमें बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अगर मैं बात करें जैसे दोस्तों कि पीलिया किसके संक्रमण के कारण होता है, पीलिया किसके संक्रमण के कारण होता है। दोस्तों पीलिया यकृत के संक्रमण के कारण होता है। अगर दोस्तों अगर बात करें जैसे यकृत में संक्रमण होता है तो अपना पीलिया रोग होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट बात करें जैसे कि अत्यधिक शराब पीने वाले व्यक्ति को कौन सी बीमारी हो जाती है या फिर अत्यधिक शराब पीने वाले व्यक्ति को किस बीमारी के कारण मतलब वो मर जाते हैं। तो दोस्तों अभी अपने बात की थी कि जो ज़्यादा शराब पीते हैं उनको सिरोसिस बीमारी हो जाती है। कौन सी बीमारी होती है दोस्तों? सिरोसिस बीमारी हो जाती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अगर अपन बात करें दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसको किसी कोशिका में अंचल संपत्ति माना जाता है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों अपना कि किसी कोशिका में अंचल संपत्ति किसको माना जाता है, तो वो है दोस्तों अपना बहुत ही क्वेश्चन अच्छा है, न्यूक्लिक अम्ल को अपन कोशिका में अंचल संपत्ति मानते हैं। किसको मानते हैं? न्यूक्लिक अम्ल को मानते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि लार किसके पाचन में सहायक होती है। दोस्तों जो अपनी लार होती है वो किसके पाचन में सहायक होती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। लार होती है ना वो वो अपने स्टार्च के पाचन में सहायक होती है दोस्तों, स्टार्च के पाचन में। ठीक है, क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि स्टार्च के पाचन में कौन सहायता करता है, तो स्टार्च के पाचन में अपनी लार होती है ना वो सहायक सहायता करती है। नेक्स्ट मैं बता दूं दोस्तों आपको कि पुरुष के मरकरी के विषाक्त में कौन सा रोग होता है। दोस्तों कि जो पुरुष होता है उसमें जैसे मरकरी को दोस्तों अपन पारा भी बोलते हैं और इसको अपन एच जी से लिखते हैं। ठीक है दोस्तों, विषाक्त में कौन सा रोग होता है, तो इससे दोस्तों मिनीमाता रोग होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा रोग होता है? मिनीमाता रोग होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों अपन की निम्नलिखित में से कौन उत्सर्जक उत्पाद के रूप में यूरिक एसिड का उत्सर्जन करता है। दोस्तों क्वेश्चन है कि अपना जो यूरिक एसिड होता है ना उसका उत्सर्जन कौन करता है उत्पाद के रूप में, तो वो गोरैया करता है। कौन करता है? गोरैया करता है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करें कि जो गुर्दा होता है अपना, ठीक है, गुर्दा की निस्यंदन इकाई कौन सी होती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, गुर्दा की निस्यंदन इकाई कौन सी होती है। ठीक है दोस्तों, तो ये होती है अपनी नेफ्रॉन। कौन सी होती है दोस्तों? नेफ्रॉन होती है। और अगर बात करें अपन की पीलिया रोग किसे प्रभावित करता है, दोस्तों पीलिया रोग यकृत को प्रभावित करता है। पीलिया रोग यकृत को प्रभावित करता है। दोस्तों पीलिया रोग कैसे होता है? जब अपना पित्त रस होता है दोस्तों वो यकृत के द्वारा स्रावित किया जाता है और दोस्तों वो पित्ताशय में स्टोर होता है। और दोस्तों अगर बात करें अपन जो पित्त होता है उसमें पित्तरस या पित्ताशय में पित्तरस स्टोर होता है और पित्तरस का पीएच सात पॉइंट सात होता है दोस्तों। जो यकृत अगर पित्तरस का स्राव ज़्यादा करने लग जाता है तो अपना जो से अपना शरीर होता है दोस्तों थोड़ा पीला पड़ जाता है, तो उस टाइम पे उसको अपन बोलते हैं कि इसको पीलिया रोग हो गया है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से पीलिया रोग होता है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें जैसे कि पैरामीशियम क्या है, पैरामीशियम में उत्सर्जन द्वारा को इस नाम से जाना जाता है। दोस्तों क्वेश्चन क्या है कि पैरामीशियम में उत्सर्जक द्वारा को किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों पैरामीशियम में उत्सर्जक द्वारा को साइटोपाइज के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? साइटोपाइज के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि यूरिक एसिड, यूरिक एसिड या मूत्र अम्ल किसमें प्रमुख नाइट्रोजनी अवशिष्ट होता है? बात यह है कि दोस्तों यूरिक एसिड होता है ना, वो मतलब कि प्रमुख नाइट्रोजनी अवशिष्ट किसमें होता है? तो वो होता है पक्षी में। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, किसमें होता है? क्वेश्चन मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, यूरिक एसिड या मूत्राम्ल किसमें प्रमुख नाइट्रोजनी अवशिष्ट होता है? तो वो होता है पक्षी के अंदर होता है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट मैं बता दूं आपको कि जो अम्लजन कोशिका का अर्थ किसका स्राव होता है? क्या है क्वेश्चन? अम्लजन कोशिका का अर्थ किसका स्राव होता है? तो ये होता है दोस्तों हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जिसको अपन क्या बोलते हैं? एच सी एल बोलते हैं दोस्तों। ठीक है, क्या बोलते हैं? H C L, hydrochloric acid बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना परागज ज्वर क्या है? परागज ज्वर किसका लक्षण होता है दोस्तों? क्वेश्चन है कि परागज ज्वर होता है ना वो किसका लक्षण होता है दोस्तों? परागज ज्वर होता है ना वो एलर्जी का लक्षण होता है। किसका लक्षण होता है दोस्तों? एलर्जी का लक्षण होता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करते हैं दोस्तों अपने क्वेश्चन की कि किस खाद्य फसल में प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक होती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि किस खाद्य फसल में प्रोटीन की मात्रा, कहने का मतलब है कि प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक किसमें पाई जाती है? सोयाबीन में पाई जाती है दोस्तों। किसमें पाई जाती है? सोयाबीन में सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, जैसे अपने खाद्य फसल की बात करें तो। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों कि बहुत अधिक पकाना और खाद्य तेलों का बार बार प्रयोग क्यों अत्यधिक अवांछनीय है? क्वेश्चन क्या है? बहुत अधिक पकाना और खाद्य तेलों का बार बार प्रयोग क्यों अधिक अत्यधिक अवांछनीय है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, कार्सिनोजेनिक पदार्थ जैसे बेंजीपायरीन पैदा होते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? कार्सिनोजेनिक पदार्थ जैसे बेंजीपायरीन पैदा होते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट मैं बात करूं दोस्तों कि जो थाइमस ग्रंथि है ना, थाइमस ग्रंथि जिस हार्मोन को पैदा करती है उसे क्या कहते हैं? इसको याद ऐसे रखना, जैसे था से थाइमस हो गया और थाइमस ग्रंथि थायरोक्सिन या थाइमोसिन हार्मोन पैदा करती है। थाइमस ग्रंथि कौन सा हार्मोन पैदा करती है दोस्तों, है ना, उसे क्या कहते हैं अपन? उसको बोलते हैं थाइमोसिन बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, क्या बोलते हैं? थाइमोसिन बोलते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों अपने कि मानव मस्तिष्क की कौन सी पाली श्रवण से संबंधित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि जो मानव का मस्तिष्क होता है ना अपना, ठीक है साहब, होता है कि कौन सी पाली श्रवण से संबंधित होती है, मतलब सुनने से संबंधित होती है, तो वो होती है दोस्तों शंख पाली। कौन सी होती है? शंख पाली अपने सुनने से संबंधित होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें कि जब हम किसी वस्तु पिंड को देखते हैं तो रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होगा? दोस्तों अपन बात करें जब अपन किसी वस्तु या पिंड को देखते हैं ना तो अपने रेटिना पर वास्तविक तथा उल्टा बनता है दोस्तों उसका प्रतिबिंब। और दोस्तों वास्तविक और उल्टा ना ये किस में बनता है दोस्तों? ये उत्तल लेंस में बनता है। ठीक है दोस्तों, किसमें बनता है? उत्तल लेंस में। तो दोस्तों यहाँ से अपन कह सकते हैं कि अपनी आंख के अंदर उत्तल लेंस पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, और जैसे अपना जो उत्तल लेंस की जो मोटाई दोस्तों अगर बढ़ जाती है तो वो पहले ही बन जाता है, जिसे अपना वो उसको अपन दोष के रूप में बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर अपना प्रतिबिंब और बनने वाला प्रतिबिंब दोस्तों अगर सही रेटिना पे बराबर नहीं बनता है तो उसको अपन दोष की गिनती में ले लेते हैं। इस प्रकार से अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें जैसे दोस्तों कि मस्तिष्क का कौन सा भाग मोटर नियंत्रण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है? ठीक है दोस्तों, तो इसके सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सेरिबेलम, या इसको अपन बोलते हैं अनुमस्तिष्क। कौन सा होता है? सेरिबेलम। नेक्स्ट मैं बात करूं दोस्तों कि शरीर का वह अंग कौन सा है जो कभी विश्राम नहीं करता? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। शरीर का कौन सा अंग कभी विश्राम नहीं करता है? तो ये है दोस्तों अपना हृदय। अगर बात करें दोस्तों अपना हृदय होता है वो एक मिनट में बेहतर बार धड़कता है ऑन एवरेज अपन बात करें। और दोस्तों एक बार धड़कने में ये 0.8 सेकंड का समय लेता है। नेक्स्ट अपन बात करें दोस्तों कि जब आंखें में या आंख में धूल जाती है तो उसका कौन सा अंग सूज जाता है और गुलाबी हो जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि जब अपनी आंखों में धूल के कण वगैरह गिर जाते हैं तो कौन अपने आंख का कौन सा हिस्सा सूज जाता है और गुलाबी हो जाता है? तो वो होता है नेत्र श्लेष्मा। ये जो कंजंक्टिवा होती है ना दोस्तों, ज़्यादातर दोस्तों ये कंजंक्टाइवा ही देखने को मिलता है अपनों को एग्जाम में। कौन सा होता है? कंजंक्टाइवा। तो इसको अपन क्वेश्चन को एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ कि जो आँख में धूल जाती है या धूल के कण वगैरह गिर जाते हैं तो कौन सा हिस्सा अंग या सूजकर मतलब ये गुलाबी हो जाता है, तो वो कौन सा? नेत्र श्लेष्मा या फिर कंजंक्टाइवा। नेक्स्ट मैं बात करूँ दोस्तों कि आँख के रोगों में निकट दृष्टि को कहते हैं। दोस्तों मैं बता दूं कि अपने आंख में जो निकट दृष्टि होता है ना उसको अपन बोलते हैं मायोपिया बोलते हैं दोस्तों। और ये भी बता दूं कि जो अपन निकट दृष्टि होता है दोस्तों उसको ठीक करने के लिए अपन कौन सा नेत्र यूज करते हैं दोस्तों। जो अपने आँख होता है उसका निकट दृष्टि को ठीक करने के लिए अपन अवतल लेंस का यूज करते हैं दोस्तों। और दूर दृष्टि का निवारण करने के लिए या सही करने के लिए अपन उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। ठीक है दोस्तों, ये अपनी आँख की बात हो गई। नेक्स्ट अगर अपन बात करें जैसे दोस्तों कि आँख का रंग किसमें मौजूद वर्णक पर निर्भर करता है, तो वो कौन सा दोस्तों? शंकुओं में। दोस्तों क्वेश्चन को एक बार फिर से रिपीट करता हूँ कि आँख का रंग किसमें मौजूद वर्णक पर निर्भर करता है, तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? शंकुओं में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट मैं बात करता हूँ जैसे कि कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त गैस, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त गैस कौन सी होती है, तो वो दोस्तों कौन सी होती है? रेडोन गैस होती है। कौन सी गैस होती है? रेडोन गैस होती है दोस्तों। ठीक है, जो नोबेल गैस के श्रेणी में आती है। ठीक है दोस्तों, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त गैस वो होती है रेडोन गैस। नेक्स्ट बात करें जैसे दोस्तों अपन पीनियल ग्रंथि कहाँ होती है। दोस्तों जो अपनी पीनियल ग्रंथि होती है ना वो अपने मस्तिष्क में पाई जाती है। पीनियल ग्रंथि मस्तिष्क में पाई जाती है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट मैं बता दूं कि मेनिनजाइटिस रोग किसको प्रभावित करता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मेनिनजाइटिस रोग दोस्तों मस्तिष्क को प्रभावित करता है। मेनिनजाइटिस रोग मस्तिष्क को प्रभावित करता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों अपन बात करें इसे शरीर का तापमान ये सहसा कम होने के कारण शरीर के अधिक ताप की हानि के फलस्वरूप अल्प ताप होता है, वो क्या है? मानवों को होता है दोस्तों। और अगर बात करें जैसे दोस्तों अपने शरीर का जो तापमान होता है या टेम्परेचर होता है उसको कंट्रोल करने का कार्य अपने मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा करता है, तो वो है दोस्तों हाइपोथैलेमस होता है दोस्तों। दोस्तों मैं बता दूं कि जो हाइपोथैलेमस होता है वो अपने शरीर का हेडमास्टर कहलाता है, क्योंकि दोस्तों जो हाइपोथैलेमस है वो पीयूष या पिट्यूटरी ग्रंथि पे नियंत्रण करता है दोस्तों। और जो पिट्यूटरी ग्रंथि होता है दोस्तों उसको अपन मास्टर ग्रंथि कहते हैं दोस्तों। और जो दोस्तों मास्टर ग्रंथि है ये आ, मतलब अपन पीयूष ग्रंथि और पिट्यूटरी ग्रंथि को कहते हैं। तो जैसे दोस्तों अपन बात करें कि पीयू अगर मास्टर पे कोई अगर कंट्रोल कर रहा तो वो हेडमास्टर होगा। इस प्रकार से हाइपोथैलेमस को दोस्तों अपन क्या बोलते हैं, शरीर का हेडमास्टर बोलते हैं। और दोस्तों जो अपना हाइपोथैलेमस है वो अपने जो शरीर होता है उसका टेम्परेचर कंट्रोल करता है और भूख प्यास दर्द को भी कंट्रोल करता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट मैं अगर बात करूँ जैसे दोस्तों क्वेश्चन अपना कि पत्ती जैसी संरचना वाली संगोलित क्या है दोस्तों अपना क्वेश्चन, पत्ती जैसी संरचना वाली संगोलित ग्रंथि किसमें पाई जाती है? क्वेश्चन क्या है, पत्ती जैसी संरचना वाली संगोलित ग्रंथि किसमें पाई जाती है? तो दोस्तों वो नर कॉकरोच में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? नर कॉकरोच में पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, ये किसमें पाई जाती है? अपनी नर कॉकरोच में पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अगर अपन जैसे बात करें कि मानव मस्तिष्क का कौन सा अंग निगलने और उगलने का नियामक केंद्र है? निगलने और उगलने का नियामक केंद्र दोस्तों अपना होता है मेडुला ओब्लागेटा। कौन सा होता है दोस्तों? मेडुला ओब्लागेटा होता है दोस्तों। निगलने और उगलने में नियामक केंद्र कौन सा होता है? मेडुला ओब्लागेटा होता है। ठीक है, अपन नेक्स्ट बात करें कि अधिकांश लोगों के कानों के लिए अत्यल्प श्रवण योग्य ध्वनि का स्तर क्या होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये होता है दोस्तों zero point zero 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 two microbar. दोस्तों इसको अपन बोलते हैं माइक्रो। दोस्तों एक माइक्रो की अगर बात करें तो इसकी दस की पावर माइनस छः मीटर एक माइक्रो के बराबर होता है। ठीक है दोस्तों, एक माइक्रो के बराबर दस की पावर माइनस छः मीटर होता है और इसका यहाँ पे अपना सही आंसर ये हो जाएगा zero point zero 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 two microbar होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें कि जैकबसन अंग किसके साथ संबंध रखता है? तो दोस्तों ये रखता है सूंघना के साथ, मतलब अपन सूंघने की जो क्रिया वगैरह होती है उसके साथ संबंध रखता है। नेक्स्ट मैं बता दूं दोस्तों, जो अवटु या थायराइड ग्रंथि है ना, कि कम काम करने का कारण हो सकता है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों अपना, अवटु ग्रंथि के कम काम करने का क्या कारण हो सकता है? दोस्तों इसका कारण होता है जैसे आयोडीन की कमी। क्या काम होता है, मतलब क्या कारण हो सकता है? ये होता है आयोडीन की कमी हो जाना। ठीक है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करें कि हार्मोन आमतौर पर किस में नहीं होते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सीधे सीधे देखने को मिलता है कि हार्मोन किस में नहीं पाए जाते हैं। आमतौर पर हार्मोन, मतलब अगर बात करें जैसे बिल्ली में हार्मोन नहीं पाए जाते हैं, आमतौर पर बिल्ली में हार्मोन नहीं पाए जाते हैं दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी होती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी होती है? तो वो होती है दोस्तों अवटु ग्रंथि भी बोलते हैं इसको और थायराइड ग्रंथि बोलते हैं। कौन सी बोलते हैं? अवटु ग्रंथि या थायराइड ग्रंथि बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें कि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन, प्रोजेस्ट्रॉन है ना, किसकी वृद्धि को नियंत्रित तथा उत्तेजित करते हैं? क्या है? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन किसकी वृद्धि को नियंत्रित तथा उत्तेजित करते हैं? तो दोस्तों जो अपना पीयूष ग्रंथि होता है ना, इसके वृद्धि को नियंत्रित करते हैं और उत्तेजित करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीत ऋतु में पशुओं के प्रसुप्ति काल को क्या कहते हैं? क्या है दोस्तों, शीत ऋतु में पशुओं के प्रसुप्ति काल को क्या कहते हैं? दोस्तों उसको कहते हैं हाइबरनेशन। क्या कहते हैं? हाइबरनेशन कहते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, किस उभयचर के जीवा नहीं होती है? किस उभयचर को जीवा नहीं होती है? तो दोस्तों कौन सी है? इक्थियोफिस। कौन सा है दोस्तों ये उभयचर? इक्थियोफिस के जीवा नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना कि लीवर किससे भरपूर स्रोत है? लीवर किससे भरपूर स्रोत होता है? दोस्तों जो अपना लीवर होता है वो प्रोटीन से भरपूर स्रोत होता है। दोस्तों लीवर अपना प्रोटीन से भरपूर स्रोत होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें कि एक मासिक धर्म चक्र के दौरान सामान्यतः निःसृत अंडों की संख्या कितनी होती है? क्वेश्चन क्या है दोस्तों अपना, एक मासिक धर्म चक्र के दौरान सामान्यतः निःसृत अंडों की संख्या कितनी होती है? तो वो दोस्तों संख्या कितनी होती है? एक होती है। कितनी होती है? एक होती है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें कि मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से हार्मोन के रिसाव को नियंत्रित करती है? दोस्तों मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि के हार्मोन के रिसाव को नियंत्रित करती है? तो दोस्तों अभी अपने इसके बारे में बात किए थे कि जो हाइपोथैलेमस होता है दोस्तों वो पीयूष ग्रंथि के हार्मोन के रिसाव को नियंत्रित करता है दोस्तों। इसलिए दोस्तों हाइपोथैलेमस को अपने शरीर का हेडमास्टर कहा जाता है और पीयूष ग्रंथि को दोस्तों अपन अपने शरीर का मास्टर ग्रंथि कहते हैं दोस्तों। दोस्तों अपन बात करें जैसे अपनी पीयूष ग्रंथि होती है उसका आकार चने जैसे अपन बात करें मटर के दाने के समान या उससे भी छोटा होता है दोस्तों। दोस्तों अपन बात करें जैसे पीयूष ग्रंथि होती है वो अपने मस्तिष्क के आधार में या मस्तिष्क के बेस में स्थित होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें कि 24 घंटों के भीतर दवा की एक खुराक या कई खुराक देने के अल्पकाल के भीतर होने वाले प्रतिकूल प्रभाव को क्या कहते हैं? क्वेश्चन में एक बार फिर से रिपीट करता हूँ कि 24 घंटे के भीतर दवा की एक खुराक या कई खुराक देने के अल्पकाल के भीतर होने वाले प्रतिकूल प्रभाव को क्या कहते हैं? दोस्तों उसको अपन घोर विषाक्त कहते हैं। क्या कहते हैं? घोर विषाक्त कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का कि पर्णिका क्या है दोस्तों? पर्णिका या फिर क्लाइटेलम किसमें पाया जाता है? क्वेश्चन है दोस्तों, क्लाइटेलम किसमें पाया जाता है? तो दोस्तों ये केचुआ में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है दोस्तों ये?
केचुआ में पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना, अंडे से नया नया निकला टेडपोल किसके माध्यम से सांस लेता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। जैसे अपना अंडा होता है, ठीक है, उससे नया नया निकला, मतलब जैसे एक टेडपोल होता है, छोटा बच्चा को अपन टेडपोल बोलते हैं, वो किसके माध्यम से सांस लेता है? तो वो लेता है बाहरी गलफड़ों के मामले के अपना वो श्वसन करता है, ठीक है, या सांस लेता है। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बाहरी गलफड़ों के माध्यम से। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें जैसे पलूरा किसका आवरण होता है? दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। पलूरा किसके आवरण को पलूरा कहते हैं अपन? तो दोस्तों फुफ्फुस के आवरण को अपन पलूरा कहते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, फुफ्फुस के आवरण को अपन पलूरा कहते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है कि फुफ्फुस के आवरण को क्या कहा जाता है, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा पलूरा। क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछा जाता है कि पलूरा किसका आवरण है, तो भी फुफ्फुस इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों कि शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह रोग का प्रकोप होता है। दोस्तों अपना पेनक्रियाज या अग्नाशय होता है, इसके कारण मतलब अपना क्या होता है, मधुमेह रोग होता है। दोस्तों जो अग्नाशय या पेनक्रियाज है, ये जो मिश्रित ग्रंथि होती है दोस्तों, ये अंतर्स्रावी और बाह्य स्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि होती है दोस्तों ये। और अपने अगर बात करें जो मधुमेह रोग का प्रकोप होता है वो अग्नाशय की वजह से ही होता है। जैसे अग्नाशय या पेनक्रियाज में कुछ मतलब कि कुछ खराबी आ जाती है तो अपना मधुमेह का प्रकोप देखने को मिलता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें जो घेंगा रोग होता है वो आयोडीन की कमी से होता है। दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है, घेंगा रोग होता है वो किसकी कमी से होता है? बहुत ही अच्छा, बहुत बार क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाता है कि घेंगा रोग किसकी कमी से होता है या फिर आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है। दोस्तों अपन को बताना कि आयोडीन की कमी से घेंगा रोग होता है या फिर घेंगा रोग आयोडीन की कमी से होता है, ये क्वेश्चन है। ले यहाँ से अपनी एक बात ये बता दूं, जैसे ये कहाँ पे ज़्यादा होता है, तो दोस्तों ये पहाड़ी क्षेत्र में ज़्यादा होता है। घेंगा रोग आयोडीन की कमी से होता है, ये पहाड़ी क्षेत्र में ज़्यादा होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें कि जो थायराइड ग्रंथि का स्थान, दोस्तों अपने थायराइड ग्रंथि होती है वो कहाँ पे पाई जाती है? दोस्तों थायराइड ग्रंथि अपने गले में पाई जाती है। थायराइड ग्रंथि का स्थान कौन सा होता है? गला होता है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे वायु प्रदूषक सूचक के रूप में काम आता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, वायु प्रदूषक के रूप में या वायु प्रदूषक को सूचक करने के रूप में कौन काम आता है दोस्तों? यह है लाइकेन। ठीक है दोस्तों, और इसका पता ऐसे लगता है जैसे दोस्तों लाइकेन होता है, सेक होता है, वो जैसा जहाँ पे ज़्यादा प्रदूषण या प्रदूषण पाया जाता है वो मतलब लाइकेन मुरझा जाते हैं, तो अपना समझ लिया जाता है कि वहाँ पे प्रदूषण है। तो दोस्तों इसका एक तरीके से ये प्रदूषण का सूचक होता है दोस्तों। लाइकेन क्या होता है? प्रदूषण का सूचक होता है। क्वेश्चन क्या है कि वायु प्रदूषक सूचक के रूप में काम आता है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? लाइकेन या सेक।
ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करें, एक टेस्ट ट्यूब में अमोनियम क्लोराइड के साथ सोडियम हाइड्रोक्लोराइड को गर्म करना किसका उदाहरण है? दोस्तों क्वेश्चन को मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ कि एक टेस्ट ट्यूब में अमोनियम क्लोराइड के साथ सोडियम क्लोराइड को गर्म करना किसका उदाहरण है? दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसका खुला तंत्र का उदाहरण है दोस्तों ये। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों कि क्या मलजल उपचार का उपोत्पाद है जिसे बायोगैस बनाने के लिए उसे अपघटित किया जाता है? तो वो है दोस्तों कौन सा? गाढ़ा, जो अपना गाढ़ा कीचड़ होता है ना वो होता है दोस्तों, इसका मलजल का उपचार उत्पाद होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें कि विकास का सिद्धांत बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बार बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की गिनती में आएगा ये कि विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था। दोस्तों इसका विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन ने प्रतिपादित किया था। क्वेश्चन क्या है, विकास का सिद्धांत किसने दिया था या किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों चार्ल्स डार्विन के द्वारा दिया गया था या चार्ल्स डार्विन के द्वारा विकास का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें जी कौन क्लोरोफिल का घटक को अवशोषित करता है। दोस्तों क्लोरोफिल के घटक को अवशोषित कौन करता है? तो इसको दोस्तों कैल्शियम अब मतलब कि अवशोषित करता है। क्वेश्चन क्या है कि कौन क्लोरोफिल का या क्लोरोफिल के घटकों को अवशोषित करता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कैल्शियम इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि डार्विन के विकास के सिद्धांत के अनुसार जिराफ की लंबी गर्दन पीढ़ी दर पीढ़ी ऊंचे पत्तों तक पहुंचने के सतत प्रयास के कारण बनी रहती है। दोस्तों अगर अपन बात करें कि डार्विन के विकास के सिद्धांत के अनुसार जैसे अगर जिराफ की लंबी गर्दन, तो दोस्तों वो क्या है कि जैसे ऊंचे पत्तों तक पहुंचने के जो प्रयास करते रहते हैं ना, उसी प्रकार से दोस्तों इसका ऐसा कहा जाता है कि जो चीज़ नहीं काम आती है तो वो अपने आप थोड़ी धीरे धीरे अपने आप मतलब विलुप्त होती जाती है। तो इसी प्रकार से जो अगर काम ज़्यादा आ रही है तो वो चीज़ अपने ज़्यादा मतलब बढ़ती रहती है। इसी प्रकार से ये विकास का सिद्धांत है दोस्तों। अपना सिद्धांत क्या है दोस्तों, अगर पीढ़ी दर पीढ़ी जैसे ऊंचे पत्तों तक पहुँचने का सतत प्रयास के कारण बनी रहती है दोस्तों ये, ठीक है, क्यों। और नेक्स्ट अपन बात करें कि प्राकृतिक जैव उर्वरक क्या है दोस्तों, प्राकृतिक जैव उर्वरक रासायनिक उर्वरकों से अधिक अच्छे पाए जाने का कारण है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, प्राकृतिक जैव उर्वरक रासायनिक उर्वरकों से अधिक अच्छे पाए जाने का कारण क्या है?
दोस्तों इसका सही आंसर है जैव उर्वरक भूमि की उत्पादकता को बनाए रखते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। जो अपना प्राकृतिक जैव उर्वरक होते हैं ना, वो रासायनिक उर्वरक से मतलब अच्छे क्यों पाए जाते हैं, या अपन बात करें जैसे अपने जो प्राकृतिक उर्वरक होते हैं, जैसे गोबर वगैरह होते हैं, ठीक है, ये अपने प्राकृतिक उर्वरक में आते हैं। और दोस्तों अपन बात करें जैसे रासायनिक में यूरिया वगैरह हो गया, अपन केमिकल से अपन जिंक कंपोस्ट वगैरह का यूज करते हैं, वो हो गए अपने रासायनिक उर्वरक हो गए। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है जो अपने जो प्राकृतिक जैव उर्वरक होते हैं ना, वो अच्छे होते हैं खेती के लिए रासायनिक उर्वरकों की बजाय, क्योंकि दोस्तों जो अपने प्राकृतिक उर्वरक होते हैं वो जैव मतलब वो क्या है कि प्राकृतिक उर्वरक भूमिका को उत्पादन को बनाए रखते हैं दोस्तों, क्योंकि वो नष्ट नहीं करते हैं। इसलिए जो प्राकृतिक जैव उर्वरक होते हैं दोस्तों वो बहुत ही अच्छे होते हैं अपने भूमि के लिए। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों की बार बार होने वाली बारिश और प्रकाश की क्षेत्र के विकास के लिए उपयुक्त है। दोस्तों क्वेश्चन क्या है कि बार बार होने वाली बारिश और प्रकाश किस क्षेत्र के विकास के लिए उपयुक्त है? दोस्तों वो है सवाना के लिए बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे बात करूँ जैसे दोस्तों कि जब पादप विविधता को प्राकृतिक आवास में संधारित किया जाता है तो इस संरक्षण को क्या कहते हैं? दोस्तों इस को कहते हैं अपन स्वस्थानीय कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ क्वेश्चन को। जब पादप विविधता को प्राकृतिक आवास में संधारित किया जाता है तो इस संरक्षण को कहते हैं या क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं स्वस्थानीय कहते हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट मैं बात करूँ जैसे दोस्तों यहाँ पे अपना कि यदि विश्व के सभी पादप मर जाते हैं तो सभी पशु भी इसकी कमी के कारण मर जाएंगे, क्योंकि दोस्तों क्या होगा, भोजन नहीं मिलेगा, इसी कारण वो भी मर जाएंगे, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों कि खाद्य श्रृंखला किस में पाई जाती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। खाद्य श्रृंखला किस में पाई जाती है दोस्तों? ये समुद्र परितंत्र में पाई जाती है और वन परितंत्र में पाई जाती है और सरोवर परितंत्र में भी खाद्य श्रृंखला पाई जाती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? समुद्री परितंत्र, वन परितंत्र और सरोवर परितंत्र में। दोस्तों क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है कि खाद्य श्रृंखला किस में पाई जाती है। ऑप्शन दे रखा है जैसे अपन को समुद्री परितंत्र, वन परितंत्र, सरोवर परितंत्र, तो ये सभी इसमें खाद्य श्रृंखला की गिनती में आते हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे कुछ सूक्ष्म जीवों की सहायता से वायुमंडल में पोषक तत्वों को क्या कहते हैं। दोस्तों क्या है कि जैसे कि कुछ अगर सूक्ष्म जीव होते हैं ना, उसको अपन अपघटक मतलब बोलते हैं। जैसे अपन बात करें जैसे कुछ सूक्ष्म जीवों की सहायता से वायुमंडल में पोषक तत्वों को क्या कहते हैं, उसको बोलते हैं अपन अपघटक बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं अपन? अपघटक बोलते हैं।
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि ग्रीन हाउस क्या है दोस्तों। क्वेश्चन अपना ग्रीन हाउस इफेक्ट का क्या अभिप्राय है। दोस्तों ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है ना, मतलब क्या होता है, तो ये दोस्तों क्या होता है, ये अपना कार्बन डाइऑक्साइड गैस का कारण जो सौर ऊर्जा का संग्रह होता है ना, वही अपना ग्रीन हाउस गैस होता है। ग्रीन हाउस मतलब इफेक्ट होता है। दोस्तों क्वेश्चन को एक बार फिर से रिपीट करता हूँ कि ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है। दोस्तों जो अपना कार्बन डाइऑक्साइड CO2 गैसों के कारण मतलब ऊर्जा का संग्रह होता रहता है, जिससे अपना टेम्परेचर बढ़ता रहता है, उसी को अपन ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट मैं बता दूं दोस्तों कि परिस्थिति प्रणाली में प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। परिस्थिति प्रणाली में प्राथमिक उत्पादन कौन होते हैं, तो दोस्तों ये होते हैं पादप होते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें जैसे कि भूमिगत जल के प्रवाह के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषकों को क्या कहते हैं। दोस्तों क्वेश्चन है भूमिगत जल के प्रवाह के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषकों को क्या कहते हैं। दोस्तों उनको निक्षालक कहते हैं। क्या कहते हैं? निक्षालक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह के बारे में कौन सी श्रृंखला है। दोस्तों सबसे पहले उत्पादक आते हैं, फिर दोस्तों उपभोक्ता आते हैं, फिर आता है अपना अपघटक आते हैं। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि किसी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा के प्रवाह में कौन सी श्रृंखला मतलब कि अच्छी है या सही है। तो दोस्तों उसमें जैसे सबसे पहले अपने उत्पादक आ गए, फिर आ गए उपभोक्ता आ गए, फिर अपघटक हो गए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें किसी औद्योगिक क्षेत्र में अम्लीय वर्षा किस गैस के कारण होती है। दोस्तों किसी औद्योगिक क्षेत्र में अम्लीय वर्षा किस गैस के कारण होती है? तो दोस्तों ये होती है सल्फर डाइऑक्साइड के कारण, SO2 के कारण। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों कि जल चक्र का अभिप्राय किससे है। क्वेश्चन क्या है, जल चक्र का अभिप्राय किससे है। दोस्तों जल का महासागर से पृथ्वी की ओर, पुनः महासागर की ओर निरंतर संचलन। दोस्तों क्वेश्चन में एक बार फिर से रिपीट करता हूँ कि जल चक्र का अभिप्राय क्या है। इसका है कि जैसे जल का महासागर से, जल का महासागर से पृथ्वी की ओर और पुनः महासागर से मतलब कि की ओर पृथ्वी की ओर निरंतर संचलन, यही जल चक्र का अभिप्राय है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें कि पशुपालन के साथ खेती को क्या कहा जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बार बार बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, इसको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोलेंगे। कि जो पशुपालन के साथ साथ अपन बोलते हैं कि खेती को करते हैं तो उसको अपन क्या बोलते हैं दोस्तों, उसको मिश्रित खेती बोलते हैं। क्वेश्चन ऐसे भी आता है दोस्तों कि मिश्रित खेती किसको बोलते हैं, तो ऑप्शन दिया रहेगा अपन को पशुपालन के साथ साथ अपन की खेती भी करें या फिर मतलब कि सारी खेती अपन मिक्स में करें या फिर अपन दो चार खेती एक साथ मिला के करें, ठीक है। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? पशुपालन के साथ साथ अपनी खेती को करें, उसको दोस्तों अपन मिश्रित खेती बोलते हैं। दोस्तों दोस्तों अगर एक ही खेत में से चार पांच बीज बोते हैं उसको अपन मिश्रित खेती नहीं बोलते हैं। पशुपालन के साथ साथ जो अपन खेती करते हैं दोस्तों उसको अपन बोलते हैं मिश्रित खेती बोलते हैं। दोस्तों क्वेश्चन है पशुपालन के साथ साथ खेती को अपन बोलते हैं मिश्रित खेती बोलते हैं, ठीक है दोस्तों, मिश्रित खेती की बात हो गई। नेक्स्ट पर बात करें जैसे दोस्तों कि हरी खाद इससे प्राप्त की जाती है, तो दोस्तों हरी खाद किससे प्राप्त की जाती है? दोस्तों यह है अपघटित हो रहे हरे रिम्ब पादप से। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, हरी खाद किससे प्राप्त की जाती है? तो दोस्तों जैसे अपघटित हो रहे हरे रिम्ब पादप से हरी खाद अपन प्राप्त करते हैं या मतलब प्राप्त की जाती है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें कि आपके पाठ के अनुसार पृथ्वी पर जीवन बनाए रखने के लिए अनुवांशिक लाइब्रेरी क्या हो सकती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, मतलब कि पृथ्वी पर जीवन बनाए रखने के लिए अनुवांशिक लाइब्रेरी क्या हो सकती है? दोस्तों ये है इसका सही आंसर हो जाएगा अपना जैव विविधता। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? जैव विविधता। नेक्स्ट बात करें योग्यतम की उत्तरजीविता क्या है दोस्तों? योग्यतम की उत्तरजीविता सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट किसने प्रतिपादित किया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि योग्यतम की उत्तरजीविता या सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट किसने प्रतिपादित किया था? दोस्तों ये डार्विन ने प्रतिपादित किया था दोस्तों, और मतलब विकास का सिद्धांत भी चार्ल्स डार्विन ने दिया था दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें कि दोस्तों पत्ती में खम्भ या मृदु तक का मुख्य कार्य क्या होता है? पत्ती में खम्भ या मृदु तक का मुख्य कार्य क्या होता है? दोस्तों पत्ती में खम्भ या मृदु तक का प्रमुख कार्य होता है प्रकाश का संश्लेषण करना। क्या होता है दोस्तों? प्रकाश का संश्लेषण करना। और दोस्तों पौधे में अगर बात करें अपन उस, जैसे अपन बात कर रहे थे जाइलम ऊतक का, तो उसका जल का वहन करना, और अगर बात कर रहे थे अपन फाइलम का, तो फाइलम का होता है भोजन का वहन करना, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों कि कौन सी खाद्य श्रृंखला द्वारा संचयन के लिए महत्वपूर्ण सक्रिय सहित प्रतीत होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि कौन सी खाद्य श्रृंखलाओं द्वारा संचयन के लिए महत्वपूर्ण सक्रिय सहित या संभावना युक्त प्रतीत होता है। तो दोस्तों ये कौन सा है? डी डी टी। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? डी डी टी इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है अपना क्वेश्चन दोस्तों कि सौर ऊर्जा का अधिकतम स्थिरीकरण किसके द्वारा किया जाता है? दोस्तों क्वेश्चन है अपना, सौर ऊर्जा का अधिकतम स्थिरीकरण किसके द्वारा किया जाता है? तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हरे पादपों के द्वारा सौर ऊर्जा का अधिकतम स्थिरीकरण किया जाता है।
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें जैसे जो राइजोस्फीयर शब्द किसने गढ़ा था। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, जो राइजोस्फीयर शब्द है ना ये किसने गढ़ा था, या इसको क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है जो राइजोस्फीयर शब्द है वो किसने दिया था, तो ये शब्द दिया था दोस्तों हिल्टनर ने दिया था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें कि कौन सी भूमि खेती के उपयुक्त होने पर भी प्रतिवर्ष नहीं जोती जाती है, तो ये दोस्तों कौन सी होती है, कृषि योग्य बंजर भूमि। दोस्तों क्वेश्चन को मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, कौन सी भूमि खेती के उपयुक्त होने पर भी प्रतिवर्ष नहीं जोती जाती है, तो वो होती है दोस्तों कृषि योग्य बंजर भूमि बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं उसको, बोलते हैं कृषि योग्य बंजर भूमि। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है दोस्तों, वर्गीकरण का प्राकृतिक सिस्टम किस वनस्पति विज्ञानी ने प्रस्तुत किया था। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, वर्गीकरण का प्राकृतिक सिस्टम किस वनस्पति विज्ञानी ने प्रस्तुत किया था, तो ये क्या था दोस्तों, ब्रिटिश ने प्रस्तुत किया था। क्वेश्चन क्या है, वर्गीकरण का प्राकृतिक सिस्टम किस वनस्पति विज्ञानी ने प्रस्तुत किया था, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ब्रिटिश। नेक्स्ट अपन बात करें जैव वर्गीकी की मूल यूनिट क्या है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, जैव वर्गीकी की मूल यूनिट क्या है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जैव वर्गीकी की मूल यूनिट होती है दोस्तों इको टाइप होती है। क्या होती है, इको टाइप होती है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों सूचित किया जा रहा है कि भूमिमंडल तापक्रम में वृद्धि के कारण समुद्र जल का पीएच मान लगातार घट रहा है, यह किस कारण हो रहा है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि भूमिमंडल या भूमंडलीय तापक्रम में वृद्धि के कारण समुद्र जल का पीएच मान लगातार घट रहा है और इसी कारण मतलब कि या मतलब किस कारण हो रहा है, ये किस कारण होता है दोस्तों, अगर मैं बता दूं कि ये समुद्र जल के द्वारा CO2 अधिक मात्रा में लेना। क्या है इसका सही आंसर, समुद्र जल द्वारा CO2 अधिक मात्रा में लेना। नेक्स्ट अपन बात करें कि सूत्र कणिका जैसे माइटोकॉन्ड्रिया किसका केंद्रक होता है दोस्तों, यह होता है वसा संश्लेषण का केंद्रक होता है। माइटोकॉन्ड्रिया वसा संश्लेषण का केंद्र होता है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें कि किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर होता है या पाया जाता है। दोस्तों क्लोरोप्लास्ट के कारण पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर पाया जाता है। क्वेश्चन को मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं दोस्तों कि किसकी उपस्थिति के कारण, दोस्तों क्वेश्चन क्या है, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर किया जाता है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, क्लोरोप्लास्ट के कारण मतलब इसमें अंतर किया जाता है। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे दोस्तों कि सबसे छोटी जीवित कोशिका, ठीक है, वो होती है दोस्तों कवक द्रव्य में।
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है नर शार्क। क्या है? नर शार्क में अलैंगिक या अलैंगिक किसके साथ जुड़े होते हैं? नर सूरा में अलैंगिक कलेस्पर किसके साथ जुड़े होते हैं? तो दोस्तों गुद पंख के साथ जुड़े होते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों गुद पंख। नेक्स्ट अपन है दोस्तों, कौन सा सांप विष रहित होती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। बहुत से लोग बोलते हैं कि अजगर में तो बहुत ज़्यादा मतलब कि जहर पाया जाता है, अगर अजगर किसी को काट लिया तो मतलब तुरंत मर जाता है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा जहर पाया जाता है। इसकी हकीकत तो दोस्तों यही है कि अजगर में में विष नहीं पाया जाता है। तो विष रहित बात करें तो दोस्तों कौन सा सांप है? वो अजगर है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें दोस्तों कि सपाट पैरों वाला ऊँट रेगिस्तान में आसानी से चल सकता है क्योंकि संपर्कगत पृष्ठ का क्षेत्र बढ़ जाता है दोस्तों, उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो बढ़ जाता है, जिसके कारण दोस्तों वो मतलब जैसे अगर बात करें रेत में या रेतीली मिट्टी में वो धंसते नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो संपर्कगत पृष्ठ का क्षेत्र बढ़ जाने के कारण रेत पर दाब कम हो जाता है दोस्तों, और दाब कम होगा तो उसमें मतलब रेत में नहीं धंसेगा। इसका यही सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों एक बार क्वेश्चन को मैं फिर से रिपीट करता हूँ। सपाट पैरों वाला ऊँट रेगिस्तान में आसानी से चल सकता है क्योंकि दोस्तों संपर्कगत पृष्ठ का क्षेत्र बढ़ जाने के कारण रेत पर दाब कम हो जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों। दोस्तों जैसे जैसे पृष्ठ अगर बात करें कि पृष्ठीय क्षेत्रफल बढ़ जाता है तो उसका दाब कम होता जाता है, और अगर बात करें कि जैसे क्षेत्रफल घटता जाता है तो दोस्तों वो क्या होता है, उसका दाब बढ़ता जाता है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें कि किस जीवित देह के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु होती है। दोस्तों क्वेश्चन क्या है, किस जीवित या जीवित देह के भीतर कोशिका का कोशिका या ऊतक की मृत्यु हो को कहते हैं। मतलब क्वेश्चन ये है कि किसी जीवित देह के भीतर कोशिका या ऊतक की जो मृत्यु होती है ना, उसको अपन कहते हैं न्यूट्रोफिलिया। क्या कहते हैं उसको? न्यूट्रोफिलिया कहते हैं दोस्तों उसको, न्यूट्रोफिलिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना कि अपनी सुंदर त्वचा के लिए वध किया जाने वाला कौन सा सर्प संकटापत्र जाति घोषित किया गया है? दोस्तों ये है रसल परदाकू या वाइपर, इसको अपन कहते हैं, कौन सा कहते हैं? वाइपर कहते हैं दोस्तों इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया कहलाती है, उसको कहते हैं अपन ब्रेलिंग। दोस्तों क्वेश्चन है अपना, पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया कहलाती है। दोस्तों ये प्रक्रिया कहलाती है ब्रेलिंग। नेक्स्ट अपन बात करें कि दोस्तों ऊंट बिना पानी के कुछ दिन तक मरुस्थल में रहता है, ऐसा वह कर पाता है क्योंकि दोस्तों अपने ककूद या कुबर में जमा किए चिकनाई का प्रयोग करके, जैसे उसमें दोस्तों उसका कुबड़ पाया जाता है, उसमें वसामय ऊतक पाए जाते हैं। इस क्वेश्चन के बारे में अपन पहले भी बात कर चुके हैं। तो उसमें क्या दोस्तों, उसमें मतलब कि जमा किए गए जो चिकनाई या वसा होती है उसका अपन यूज करके वो अपना शक्ति मतलब कि या उससे ऊर्जा ग्रहण कर लेता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, नियत तापी प्रणाली कौन सा होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। नियत तापीय प्रणाली कौन सा होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन, नियत ताप प्रणाली दोस्तों चमगादड़ होता है। नेक्स्ट बात करें अपन कि अधिक अधिक संख्या मछलियाँ पानी में नहीं डूबती हैं क्योंकि उनके शरीर पर तरणशील शल्क पाए जाते हैं। दोस्तों क्वेश्चन क्या है अपना, अधिक संख्या मछलियाँ पानी में नहीं डूबती हैं क्योंकि उनके शरीर पर तरणशील शल्क पाए जाते हैं या होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना, पादपों और प्राणियों में अंतर है ना, कि पादपों में स्थानगत वृद्धि होती है। क्या होती है? स्थानगत वृद्धि होती है दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करें कि दोस्तों किस युग्म का विवर्त प्रकार का परिसंचरण तंत्र है? दोस्तों ये कॉकरोच में और सिल्वर फिश में होता है। युग्म मतलब किस युग्म, अगर बात करें कि कॉकरोच और सिल्वर विवर्त प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, इसको मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ कि कॉकरोच में विवर्त प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है और सिल्वर में भी विवर्त प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को मैं ऐसे बोलूँगा कि कॉकरोच और सिल्वर फिश में विवर्त प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है या होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करें दोस्तों कि किसके लिए मधुमक्खी प्रयोग में लाई जाती है। दोस्तों इसका तो सीधा सा क्वेश्चन हो जाएगा, मधुमक्खी पालन के लिए अपन मधुमक्खी का प्रयोग करेंगे। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये आज का सेशन अपन ने कंप्लीट किया है। अगर दोस्तों आपको सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, और शेयर करना ना भूलें दोस्तों वीडियो को।